हेलो फ्रेंड्स, विलकम टू अभिपीडिया, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से सिविल सर्विसेज मेंस के एक्जाम में आप कुछ इंपॉर्टन्ट इश्यूस को यूज कर सकते हैं, अपने आंसर राइटिंग स्किल्स को थोड़ा उसमें इन्हांस हम बात करें, तो एक बहुत ही रीसेंटली एक ऐसा टॉपिक एक इश्यू इमर्ज होके आया है, और अधार कार्ड, अधार की जो सर्विसेज हैं, अधार इनेबल जो सर्विसेज हैं, उसके ऊपर एक रीसेंटली जहारकंड में कुछ इंपेरिकल स्टडी हुई है, उस इं वीडियो में डिसकेशन करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से आप उसे अपने मेंस की आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं, अभीपीडिया के इस प्लाटफॉर्म को लाइक कीजेगा, शेर कीजेगा, और कॉमें बताइएगा कि आप और कौन-कौन से टॉपिक्स ह हम डिसकेश करेंगे हिंदु में, हिंदु आज कल थोड़ा सा राइडिकल निउस पेपर होता जा रहा है, पर्टिकुलर्ली अगर बात करें, सिवल सर्वेसे अच्परेंट्स के लिए, तो हमें ये कोशिश करनी है, कि हिंदु में से जो आपके आंसर राइटिंग स्किल्स को होन कर सके, इंप्रूफ कर सके, उन चीजों को निकाल के रखना है, and particularly this editorial is one of those articles जो आपको definitely cover करना चाहिए, अगर बात करें, आधार-based biometric authentication system की, it did not reduce this article, this editorial is talking about this fact, कि it did not reduce the PDS leakages, और ये जो जारखन में study हुई है, इससे ये पता चलता है, कि मनरेगा को आपने आधार के में जो आप लोगों को रोजगार देते हैं, रोजगार योजना है, उसमें, and PDS scheme के अंडर भी, in fact, public distribution system के अंडर भी, कोई leakages में कमी नहीं आई है, ये जारखन-based study जो है, हमें बता रही है, now, हमें जो देखना है, अपने civil services exam के point of view से, वो ये देखना है, कि किस तरीके से ह हम आधार as a topic को use कर सकते हैं, now, आधार as a topic, ultimately, is based on ICT, Information Communication Technology, ICT technology के उपर based है, आधार, now, आधार, particularly, आपको ये देखना होगा, that, I'm sorry, ये marker थोड़ा सा धीला है, चलिए, अभी दिख रहा है, हाँ, right, now, आधार में, आपको ये देखना है, कि क्या सोचा गया था, conceptualized जब किया गया था, तो समय क्या सोचा गया था, आज उसमें क्या study ये बता रही है, जो जारकंड में empirical study हुई है, and ultimately, answer writing में ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, कि आपको अगर marks अच्छे लेने हैं, तो conclusion में, अपनी suggestions किसी ना किसी तरीके से उसमें घुसा दीजे, marks अ and infrastructure, 90,000 करोड has been accrued to the government, UIDAI की 2017-18 की report है, now 2017-18 में ये सोचा गया था, कि अधार 90,000 करोड रुपया आपको बचा के दे रहा है, plugging the leakages in the system, ये सोचा गया था, कि जब सरकार ने ये scheme शुरू की, तो करीब करीब 3 trillion Indian rupees, एक साल में, 3 trillion, 1.25 billion हम कहते हैं कि हमारी population है, उससे भी 3,000 गुना जादा हम खर्चा कर रहे थे, एक इंसान के ऊपर, on public distribution system and service delivery infrastructure in the country, 3 trillion rupees per year, across all the welfare programs, चाहे आप PDS की बात करें, चाहे आप LPG की बात करें, चाहे नरेगा की बात करें, and in fact, ये देखा जा रहा था, कि any schemes के अंदर, 30 से 40 percent जो पैसा है, वो हम lose कर रहे हैं, 30 से 40 percent पैसा जो है, direct beneficiaries तक पहुँच नहीं पा रहे हैं, जो आप खर्चा कर रहे हैं, वो जिसके लिए खर्चा कर रहे हैं, उस तक वो खर्चा पहुच नहीं पा रहे हैं, अब ऐसे में, हमें क्या करना चाहिए, हम basically ये identify करेंगे, पहली चीज, simple, अगर आप भी civil services में होंगे, जिस दिन आप IS बनेंगे, तो आप यही कोशिच करेंगे, अपनी policy को design करते वक्त, कि आप beneficiary identify करेंगे, कि किस के पास तक आपका ये benefit, जो आप सरकार के थुरू, सरकार के मादियम से पहुचाना चाहते हैं, उसके ब हो गया है सारा service delivery, तो उसमें आपको देखना पड़ेगा, कि आपने जहां पे पैसा खर्च किया है, वो पैसा ultimately वहां पे benefits create कर रहा है या नहीं कर रहा है, now on those grounds, यही सोचा गया था कि यह जो 30-40% के जो losses हो रहे हैं, उन्हीं losses को curb करने के लिए, हमें ICT technology का use करना पड़ेग जो है conceptualize किया गया, फिर उसके बाद recent government ने, यह term recent government मैं भोल रहा हूं lecture में, आपने अपने answers में नहीं लिखनी है, but government ने यह decide किया, पहले 2005 में this was only a service, यह शुरुआती दौर पे voluntary थी and अब ultimately इसके through government अपनी services को deliver करना शुरू कर रही है, now this is not the first time कि कि किसी भी दुनिया के ए इसी service शुरू हुई है, जितने भी Scandinavian countries है, Scandinavian countries मतलब सारी के सारी आपकी Denmark, Sweden, Finland, Norway, ऐसी सारी countries जो human development index में उपर का rank लेती है, उपर का दर्जा लेती है, उन countries में particularly ऐसी technologies बहुत use होती है and in fact उसी के basis पे identification process होता है, सब कुछ online system है and उसी ground पे इंडिया ने भी सोचा था that हम भी कुछ ऐसा लाते हैं, जिससे कुछ, you know, हमारे service delivery infrastructure में एक क्रांती आए, एक revolution आए, now, आधार was based on those ideas only, now, ऐसा सोचा गया था, apart from 30 to 40% losses, ऐसा भी सोचा गया था कि कुछ ऐसे duplicacy है, ऐसी duplicity है, कुछ ऐसे ghost beneficiaries हैं, जो exist नहीं करते हैं, for example, Salman Khan के नाम पे PDS system चल रहा था, ऐसे बहुत सारे कुछ लोग जानवरों के नाम पे भी अपना राशन कार्ट बनवा रहे थे, and India में, इस पूरे process में, because India was a rural economy, India शुरू से ही, and in fact, आज भी, अगर आज भी आप जैसे economic development की बात करें, तो आपको rural economy को impetus देना होगा, ये पीछे बहुत टा में ये बातें चलती आ रही है, आप इस बात से अनभिग्य नहीं भी होंगे, and particularly अगर आप बात करें, तो ये इंडिया की एक सबसे बड़ी problem है, in fact, ये आधार की भी problem रही है, water card और driving license वगएर, ये सारी चीजों की ये issue ये रहा है, जो कि ultimately NRC में भी आपको notice किया होगा आ ये duplicity जो है, this is a major concern for a country and economy like India, ये duplicity को कम करने के लिए अधार को सोचा गया था कि it would benefit the entire system, अब ये देखते हैं कि जो ये editorial है, ये जिस study की बात कर रहा है, उसमें क्या बताया गया, now, no measurable benefit has been seen after implementing अधार, ये जहाँ पे, अब इसको पूरा generalize नहीं करना है, ये पूरे देश के लिए नहीं बोला जा सकता है, हाँ, कुछ areas में, कुछ pockets में, कुछ regions में, आधार का benefit दिखा भी होगा, लेकिन जहाँ पे ये study की गई, जहारकंड में, वहाँ पे ऐसा देखा गया, कि आधार ने actually कुछ खास benefit दिया नहीं है, in fact, ये दूसरी चीज दो देखी गई, वो ये, कि जो इसका major हमने thought process रखा था जब conceptualize करने की सोची, तो ये सोचा गया था कि ये leakages को reduce करेगा, leakages भी reduce नहीं हुई है, in fact, there had been an increase in the cost of transactions, अब आपको पहले 33 रुपे के आसपास पर beneficiary खर्चा होता था, इसके benefits को transfer करने में, अब outcomes को, जो आपको end user तक पहुँचाना है, end consumer या end customer तक पहुँचाना है, आज के welfare state में consumerism आ गया है, ये word, ये term आप यूज करें अपने answers में, बहुत फाइदे मिन्द होगा, and now, अभी recently ये देखा गया, इस study में, कि 17% increase हुआ है, in the cost of transferring those benefits, अधार कार्ड के benefits को transfer करने के लिए, 17% आप extra खर्च कर रहे हैं, ये जारखन में जो study हुई, उसमें देखा गया, this whopping 17% extra cost burden of the value of the benefit, they were entitled to receive, 17% छोटी मामुली रिकम नहीं होती है, अगर आप इसको pan India कर देते हैं, इसको multiply करते हैं, तो ultimately ये कहीं हजार क्रोड के आसपास बात पहुँच जाती है, Now, summary of the finding, हम ये देखते हैं कि हम अपने points जो आप अपने answers में लिखना चाहते हैं, वो क्या होंगे, सबसे पहली चीज, कहीं areas में, ये आपको refine करके इसको अपने answers में लिखना होगा, in some areas, there has been no direct, कोई भी direct benefit नहीं दिखा है, कोई भी positive factor नहीं मिला है, that is one thing, The other thing is, कि आपको, जहां आप pan India उस चीज को बढ़ाना चाहते थे, सब को include financial inclusion, हमारा 14th finance commission, 14th finance commission, इसी के ऊपर चला था, जिसमें उसने ये बोला था, कि हम ultimately सब के सब लोगों को welfare schemes में, benefit schemes में include करेंगे, वो हम जो all India, pan India inclusion की बात कर रहे थे, financial inclusion की, जिसके उपर भी आधार based था, और उसी के basis पे आप कह सकते हैं, कि deep monetization का so-called फायता जो हुआ, वो ये हुआ था कि सारे के सारे लोग digital economy का हिस्सा बनने लगे थे, वो जो financial inclusion का process था, उसमें आधार का जो role था, 14th Finance Commission ने हमारे सामने रखा था, ये सोचा गया था, that it will enhance the outcomes as well as it will enhance the outreach, outcomes and outreach, now, अब ये outreach बढ़ाने का मतलब ये है कि इसको targeted beneficiaries तक जादा पहुँचने आ चाहिए था, लेकिन ये देखा गया इस study में, जारखंड के अंदर, it denied ration to 10% of genuine beneficiaries, ये चीज हुई, दूसरा 17% costs बढ़ गई, कुछ areas में, जैसे जारखंड में जहां पे study हुई, and ultimately ये कहा जाता है कि no pain, no gain, but no pain, no gain नहीं हुआ, pain with no gain हुआ, they include that अधार authentication for PDS in जारखंड caused some pain with no gain, ultimately ये ही conclusion निकाली जा सकती है, कि यहां पे जारखंड में, जहां पे PDS system में अपने अधार को link किया, वो ultimately उसने कुछ खास फाइदा नहीं दिया, in fact, नुकसान जादा किया, now, what premises were wrong about अधार, सबसे पहली चीज, जब कोई भी scheme, कोई भी project, आप कोई भी service delivery mechanism शुरू करते हैं, for example, हम कोई भी नया काम शुरू करते हैं, तो सबसे पहले थोड़ा उस चीज को करते हैं, कोई भी आपके घर में खाना बनता है, तो आप थोड़ा सा चाहे भोग लगा के, चाहे वैसे, आप कुछ खा के देखते हैं, कि उसमें नमक मिर्च सब ठीक है या नहीं है, तो वो ही testing आधार की नहीं हुई, आधार की testing empirical study होना बहुत ज़रूरी था, वो हुआ नहीं, कि वो किस तरीके से duplicity को कम कर सकता है, वो नहीं देखा, उसके बाद दूसरी चीज जो नहीं की गई थी, वो ये थी, कि कोई भी pilot project नहीं किया गया, कि छोटे area में, मान लीजे बिहार में भी अगर आप करते, जहाँ पे आपको लगता है कि जादा आपको outcomes की जरूरत है, वहाँ पे आप इसको implement करते हैं, उसके बाद ये देखते हैं कि इसका फरक कितना पड़ रहा है, नौ, ये देखा नहीं गया, इसका अभी जितना भी data है, वो सारा ही हवा में है, इन फैक्ट ये study, ये ground realities को बताती है, ये बताती है कि ultimately अधार is not all good, नौ, हमें इसमें से क्या लेना है, हमें इसमें से ये लेना है कि आज आपको, आपके सामने दो questions हम discuss करेंगे, आज के सवाल ये हैं, आपकी screens के ऊपर ये देखी, जो important questions हैं, जो आपके means के perspective से very important from this entire episode, number one, India's social sector policies are marred by leakages and duplicity, critically analyze the role of ICT-based technologies in curbing such losses, अब अगर आप देखेंगे तो ये दोनों के दोनों questions, दूसरा question जैसे, for example, what is the role of science and technology in service delivery infrastructure in India, ये दोनों के दोनों questions ऐसे हैं, अगर आपने previous year means के questions देखेंगे हैं, GS के paper के questions देखेंगे हैं, चाहे paper 2 है, चाहे paper 3 है, ये दोनों के दोनों exams में useful हो सकता है, in fact, जो public administration optional वाले लोग हैं, उनके लिए भी important है, now, if you see both of these questions, तो आपको इसमें एक चीज नज़र आएगी, वो ये, हालां कि अभी हमने जितनी भी अभी, ये एडिटोरियल की discussion की, इस पूरे discussion के बाद भी, इस question में negativity नहीं दिख रही, UPSC का ये ही style है, वो negative चीज़ों को critically analyze, ये आप जो word देख रहे हैं, critically, ये critically analyze word डाल देती है, उसमें आपको negativity, positivity, दोनों को balance out करके आपको लिखना पड़ेगा, ये means के perspective से बहुत important questions है, I would suggest कि इसको आप कहीं no doubt कर लीजे, Now, India's social sector policies are marred by leakages and duplicity, critically analyze the role of ICT-based technologies in curbing such losses, अब इसमें सिरफ और सिरफ ICT-based technologies की बात की गई है, तो अब यहाँ पे आप big data use कर सकते हैं, पहला सवाल, दूसरा, क्या आप इसमें artificial intelligence use कर सकते हैं, दूसरा सवाल, तो ये दो questions कि आप इस answer में use कर सकते हैं, इन technologies को या नहीं, answer is कि आप अपने solution में जहाँ आप conclusion की बात करेंगे, वहाँ आपने इन दोनों terms को यूज़ करना है, big data को, artificial intelligence को, and service delivery mechanism, outcome-based policy designing framework, इस तरीके की terminologies को आपने यूज़ करना है, जो अभी हमने सारी बात की, उसी से related हैं ये दोनों सवाल, आज इस वीडियो में इतना ही, हम फिर मिलते रहेंगे, important issues को discuss करते रहेंगे, आधार से related आपको ये जो information है, आपको सामने आपके computer screens के उपर, mobile phone screens के उपर, जो ये questions दिख रहे हैं, these are the questions which are very important, इन ही की answer writing practice करते रहेंगे, answer writing practice ही, ultimately आपको means में अच्छे marks दिलाती है, आज इस वीडियो में इतना ही, अभी पीडिया को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे सुनने के लिए, thank you, bye bye.